नमस्कार, आपका स्वागत है Let's-Edu में। तो आज एक इंटरनेशनल इवेंट को कवर कर, करते हुए भारत और France के बीच स्ट्रेटेजिक dialogue 2023 दिल्ली में संपन्न हुआ है। तो बेसिकली भारत और France के बीच लंबे समय से इस तरीके के डायलॉग होते रहते हैं। उसी सिलसिले में भारत और France के बीच में भारत के national security adviser Ajit Doval और साथ में France में डिप्लोमेटिक एडवाइज़र प्रेसिडेंट के जो है France के एमुअल बोनई, इनके बीच में एक अभी अपना आपस में एक स्ट्रेटेजिक dialogue संपन्न हुआ है, जिसके द्वारा भारत को एक नई, एक तो भारत जी ट्वेंटी का भी अध्यक्ष है, साथ में यूरोपियन सिक्योरिटी, साथ में अपना यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत को सदस्यता के लिए बार बार जो बात दोहराई जाती है, तो वो सभी बिंदु हम इसमें आज आपके साथ डिस्कस चर्चा करने वाले हैं। आपके लिए परीक्षा के दृष्टिकोण से क्या-क्या बिंदु इसमें महत्वपूर्ण बन सकते हैं आईआर के पेपर के लिए, खासकर अपना और जीएस सेकंड सिविल सर्विस के दृष्टिकोण से, पीसीएस के दृष्टिकोण से, और साथ में और जो और तमाम तरीके की जो वन डे एग्जाम भी होते हैं उस पर करंट अफेयर के दृष्टिकोण से क्या-क्या इसमें से पॉइंट निकलने हैं इस अपना India France strategic dialogue में क्या-क्या निष्कर्ष निकले हैं, तो वो देखते हैं अपने पास। सबसे पहली बात क्या है कि India and France reiterate their commitment to take forward their strategic their strategic strategic partnership to ensure किस चीज के लिए, peace, stability, security in the Indo Pacific based in a common belief to rule basically international order, strategic autonomy. तो बेसिकली इंडो पैसिफिक यानी मतलब इंडो पैसिफिक यानी हिंद महासागर और प्रशांत क्षेत्र में, क्योंकि चीन बेसिकली हिंद महासागर में और पैसिफिक क्षेत्र में ज़्यादा खासकर हिंद महासागर में अपना जो दायरा है वो बढ़ाते जा रहा है। तो उस दृष्टिकोण से भी ये भारत और France की स्ट्रेटेजिक जो ये बातचीत है काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो किस चीज़ के बारे में अपना इंश्योर करना है, शांति, स्थायित्व, सुरक्षा, किस क्षेत्र की, इंडो पैसिफिक क्षेत्र की सुरक्षा के बारे में। दूसरी चीज़ क्या है इसमें और क्या चर्चा की गई है, डिफेंस को scope of defence cooperation. Bharat और France का डिफेंस कॉपरेशन आप जानते ही है, राफेल जो फाइटर है, जेट है, वो भी हमने France से लाया, खरीदा है। तो पहले से भी इस डिफेंस में भारत और France के संबंध काफ़ी अच्छे हैं। तो defence cooperation to include co development of futuristic technology. Futuristic technology मतलब भविष्य के दृष्टिकोण से जो नई तकनीकी है उसके बारे में, उसके स्कोप को मतलब basically expand the scope of defence cooperation to include co development of, यानी मिलके जो विकास करना है किस चीज का, futuristic technology in the line of India's की भारत की क्या प्रायोरिटी है, मेक इन India, जो मेक इन India के तहत जो चीजें होनी है, और इसके और साथ में कौन सा, आत्मनिर्भर भारत है ना, मेक इन India और आत्मनिर्भर भारत। तो बेसिकली उसमें भी France सहयोग करने के लिए अपने साथ जुड़ा हुआ है। इसके बाद, इसके अलावा हम आगे जब देखते हैं, आगे देखिए, दोनों ही देश एग्री हुए हैं। किस चीज़ के लिए एग्री हुए हैं दोनों ही देश? सहमत हुए हैं मजबूत करना, स्ट्रेंथन क्या, bilateral defence security cooperation including South West Indian Ocean regime, South South West Indian Ocean regime और इंडो पैसिफिक, है ना, pursuit of a new initiative in a critical and emergency technology. तो देखिए, ये जैसा मैं पहले कह रहा था कि चाइना को भी कहीं ना कहीं काउंटर करने की बात इसमें छुपी हुई है। इस क्षेत्र में भी आपसी सहयोग दोनों देश करना चाह रहे हैं। साथ में अंत में जो इसके बाद एक और आपके अपने पास जो पॉइंट बनेगा इसमें, ये देखिएगा, ये बहुत ज़रूरी है, view of the emerging uncertainty volatile global security environment. आजकल देख रहे हैं यूक्रेन और रूस का, तो एक तरीके का क्या हो चुका है, काफ़ी वॉलेटाइल हो चुकी है ग्लोबल सिक्योरिटी, है ना। और there was a need to close cooperation between India and France. तो ये बहुत ज़रूरी है कि दोनों ही देशों के बीच में एक नज़दीकी सहयोग की आपस में, और और वो सहयोग कहाँ तक, यहीं तक नहीं केवल इंडो पैसिफिक तक या South West Indian Ocean region तक नहीं, कहाँ तक ये ज़रूरी है, including the United Security Council UNSC में और अदर मल्टीलेटरल फोरम में, जो और जो मल्टीलेटरल फोरम है इंटरनेशनल ग्लोबल ऑर्डर के, वहाँ पर भी दोनों के आपसी सहयोग की बात हुई है। तो प्यारे विद्या छात्रों, विद्यार्थियों, तो ये जो आपकी अपने भाई जो आज हम करंट अफेयर का जो कवर किया हुआ है, वो अपना भारत और फ्रांस की जो अभी आज ही जो अपना स्ट्रेटेजिक डायलॉग हुआ है उसके बारे में ये अपने पास आज का करंट अफेयर था। एक तरीके का ये डिस्क्रिप्टिव पेपर है, मेंस के दृष्टिकोण से भी काफ़ी महत्वपूर्ण है और, और जो दूसरे पेपर है उनमें भी ये बिल्कुल उसी तरीके से महत्वपूर्ण है। तो आज के लिए धन्यवाद। वीडियो में आपने देखा, अच्छा लगा हो तो ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए, मस्त रहिए।